सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिये गए रैड बटन से और बाद में बैल आइकन दबाए हमारी लैटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस भरती पर आविदन करने की अंतिमति थी 10 मई 2022 है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भरती पर आविदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए कैसे आप इस भरती के official notification की PDF डाउनोड कर सकते हो कैसे apply कर सकते हो और कब से कब तक apply कर सकते हो इन सब चीजों की प तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस भरती की पूरी जानकारी स्वास्ते विभाग के अंतरगति भरती होने जा रही है पोश्ट का नामे female health worker यानि की महिला स्वास्ते कारे करता टोटल नंबरो फेकेंसी यहाँ पर 3137 है जिनको आप सभी eligible candidates के दुआरा भरा जाएगा educational qualification के अगर बात करें तो candidate के पास female health worker basic training course का डिपलोमा होना जरूरी है इस भरती में participate करने के लिए आयू सेमा आपकी 18 साल minimum और 41 साल maximum रखी गई है सेलरी आप notice से चेक कर सकते हो फीज की अगर बात करें तो यहाँ पर सभी candidate को 112 रुपे फीज के रूप में जमा कराने होंगे वहीं पर SC, ST और PWD category candidates को कोई फीज जमा नहीं करानी है यह फीज का amount आप SBI के माध्यम से जमा करा सकते हो selection यहाँ पर आपका return test और intro के आधार पर किया जाएगा online आप इस भरती के लिए आविदन कर सकते हो official website है gpssb.gujrat.gov.in job location गुजरात है ओल इंडिया में आप कहीं से भी आविदन कर सकते हो date के अगर इस भरती की बात की जाए तो इस भरती पर online आविदन करने की starting date 26 April 2022 है वहीं पर आविदन करने की last date के अगर बात करें तो वो 10 मई 2022 है जिहां दोस्तो आप 26 April 2022 से 10 मई 2022 के बीच में इस भरती के लिए आविदन कर सकते हो तो दोस्तो ये ती स्वास्ते विभाग की इस भरती की पूरी जानकारी इसके बाद भी दोस्तो अगर आपको इस भरती के बारे में और जद जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वैबसाइट के इस बेच का लिंक नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में पलस फर्स्ट कमेंड बॉक्स में मिल जाएगा जहां पर जाकर आप डिरेक्टली इस भरती के ओफिशल एडवर्टाइजमेंट्स की पीडिएफ को ओपन करके पूरी डिटेल आप उनमें से रीर कर सकते हो जिहां दोस्तों यहां पर आपको सोट नोटिस और डिटेल एडवर्टाइज नोटिस प्रोवाइड कराए गए हैं जिनके माध्यम से आप इस भरती से लेटिट पूरी डिटेल वन बाई वन करके चेक कर सकते हो और पूरी डिटेल चेक करने के बाद आप सिंपल इस भरती के लिए ओनलाइन आविदन कर सकते हो जिसके लिए लिंक भी आपको यहीं पर प्रोवाइड कराए गया है यह इस भरती पर आविदन करने के लिए एपलाई ओनलाइन का डिरेक्ट रिसोर्स लिंक है जैसे ही आप इस link पर click करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आविदन करने के लिए portal खुल जाएगा जिसके माध्यम से आप simply इस भर्ती के लिए online आविदन कर सकते हो आज की वीडियो में बस इतना ही आई हो पे वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like और share करना मत भूना साथी साथ दोस्तों गर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि हम daily basis पर आपके लिए ऐसी ही भी government jobs के update अपने इस चैनल पर upload करते हैं